हेलो एवरीवन, कैसे आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, अगर आप लोग भी इंडिया पोस्ट ऑफिस भारतीय डाक विभाग की तरफ से आने वाली जीडीएस ग्रामीण डाक सेवक के पदों पर बम्पर भर्तियों का इंतजार कर रहे हैं तो आप सभी के लिए वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। इस वीडियो में कई सारे सवालों के जवाब आपको मिलेंगे, जैसे ट्विटर के अंदर फाइनल जवाब क्या आया हुआ है, जीडीएस की ऑफिशियल वेबसाइट बंद हो चुकी है, उसको लेकर क्या अपडेट है, क्या बदलाव होने वाले हैं, चुनाव की वजह से क्या भर्ती कैंसिल हो जाएगी, इसके अलावा कौन सी वो फिक्स डेट है जहां पे आपके नोटिफिकेशन आपको देखने को मिलने वाले हैं, आज का ताज़ा अपडेट क्या है, लेटेस्ट अपडेट के बारे में बात करेंगे। और इसके अलावा आप लोगों ने काफ़ी सारे क्वेश्चंस किए हुए हैं, तो शुरू के आ, कुछ दो चार मिनट के अंदर इन सारे सवालों का जवाब देंगे। उसके बाद आपने जितने भी क्वेश्चंस कमेंट किए हुए हैं सभी का जवाब आपको प्रॉपर यहाँ पे प्रूफ के साथ में मिलने वाला है। तो आप सभी से रिक्वेस्ट होगी कि अगर आप लोगों के मन में अभी भी कोई डाउट होता है वीडियो को देखने के बाद या देखने से पहले नया कोई क्वेश्चन है तो कमेंट जरूर करें ताकि अगली वीडियो में रिप्लाई मिल सके। और इस वीडियो को बिना कहीं स्किप किए पूरी आखिरी तक देखें ताकि आपको जानकारी समझ में आ सके। तो वीडियो को आप लोग लाइक कर सकते हैं अगर आपको जानकारी अच्छी लगे, और ऐसी ही जानकारी आगे भी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर ऑन करें। दोस्तों, सबसे पहली बात कि जीडीएस की वेबसाइट बंद हो गई है। बंद क्यों हुई इसके बारे में हम बात करेंगे, पर प्रूफ के साथ में पहले आपको दिखा देते हैं। तो आपको चेक करने के लिए क्या करना है कि अपना गूगल ओपन कर लेना है, उसके अंदर आपको जीडीएस सर्च करना है। जीडीएस टाइप करेंगे और इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि India post GDS online dot government dot in, यहीं पे आपके नोटिफिकेशंस आएंगे और यहीं से आपको अप्लाई करना होगा और सारे रिजल्ट, सारी मेरिट लिस्ट भी आपको इसी वेबसाइट पर मिलेगी। तो आपको करना क्या है कि सिंपली एक बार इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि आपके पास यहाँ पे आईआईएस विंडोज सर्वर करके कुछ आएगा, इंटरनेट इंफॉर्मेशन सर्विस, यानी कि ये वेबसाइट पूरी तरीके से काम नहीं कर रही है, या यूं कहें तो बिल्कुल भी काम नहीं कर रही है। तो जब ऐसा होता है कि वेबसाइट काम नहीं कर रही होती, उसके पीछे वजह होता है, जो डेवलपर होता है वो बैकएंड के अंदर कुछ सिस्टम सेट कर देता है और उसमें वो काम कर रहा होता है, यानी उसमें कुछ वो ऐड कर रहा होता है, कुछ एडिट कर रहा होता है, कुछ हटा रहा होता है। तो हम ये मान के चल सकते हैं कि आपके वैकेंसी से रिलेटेड कुछ ना कुछ वहाँ पे जो है तो नया एड ऑन होने जा रहा है, या तो आपके वैकेंसियों के नोटिफिकेशन ऐड हो रहे हैं, अप्लाई का लिंक ऐड हो रहा, या तो पुराने जितने भी नोटिफिकेशंस थे और पुराने जितने भी मेरिट लिस्ट आई हुई है उनको सबको वहाँ से हटाया जा रहा। तो पुरानी चीज़ों को तभी हटाया जाता है जब कुछ नई चीज़ें वहाँ पे ऐड करनी होती है, क्योंकि जब तक नई चीज़ होती नहीं है तो जगह को खाली नहीं रखा जाता है, कुछ ना कुछ वहाँ पे रहता है। तो एक बड़ी अच्छी खबर है कि बहुत ही जल्द आपके पास आपके नोटिफिकेशन होंगे, अप्लाई करने का लिंक भी होगा। जो हमने फिक्स डेट की बात की है वो फर्स्ट वीक ऑफ फरवरी भी हो सकता है, सेकेंड वीक ऑफ फरवरी भी हो सकता है, यानी कि हम मान के चल सकते हैं कि पाँच फरवरी से लेकर दस फरवरी के बीच में आपके नोटिफिकेशंस आपको मिल जाएंगे, आपकी अप्लाई ऑनलाइन की लिंक भी मिल जाएगी आपको देखने को, अगर यहाँ पे कुछ एड ऑन हो रहा होगा तो।
तो हमने आपको ऑफिशियल वेबसाइट बता दी। ट्विटर के अंदर फाइनल जवाब क्या आया हुआ है, ये बहुत ही बड़ी अपडेट है। इसके बारे में आपको आगे कमेंट बॉक्स में बताएंगे, क्योंकि काफ़ी सारे बच्चों ने कमेंट किए हुए हैं कि उनको भी रिप्लाई मिला और रिप्लाई के अंदर ट्विटर में से क्या जवाब आया। अभी हम बात कर लेते हैं आज के अपडेट के बारे में और साथ ही साथ चुनाव की वजह से भर्ती रद्द हो सकती है क्या। पहली बात तो ये जान लीजिए, किसी इलेक्शन ये जो हो रहा है किसी पर्टिकुलर स्टेट का इलेक्शन नहीं है, ऑल इंडिया लेवल पर, सेंट्रल लेवल पर ये इलेक्शन होने वाला है, लोकसभा इलेक्शन कहेंगे इसको। और ये इलेक्शन जो है तो एक महीने के अंदर कंप्लीट हो जाएगा। जो आपकी आचार संहिता होती है वो जब लागू हो जाती है तो आप जो है तो ना तो अप्लाई कर सकते, ना कोई नया नोटिफिकेशन आ सकता, और अगर नोटिफिकेशन आया है तो उसका मेरिट भी नहीं आ सकता। तो ये मान के चलिए, जैसे मान के चलिए कि आपका चुनाव की वजह से इस भर्ती के अंदर कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा। अभी मैं आपको प्रूफ बताता हूँ। देखिए, फरवरी सेकंड वीक यानी कि फरवरी के दूसरे हफ्ते से मार्च के दूसरे हफ्ते तक पूरे एक महीने आपका आचार संहिता चलेगा। इसी बीच आपके लोकसभा के जितने भी मतलब कि इलेक्शंस हैं लोकसभा का, वो संपन्न हो जाएगा, लोकसभा इलेक्शन का कार्यक्रम खत्म हो जाएगा। और नहीं भी होता है तो फिर भी आपकी आचार संहिता जो है वो जो लागू है वो ख़त्म हो जाएगी। और देखिए, आपको आवेदन करने के लिए 20 दिन का समय मिलेगा। अभी आपका नोटिफिकेशन आया नहीं है। 5 से 10 यानी कि 5 से 10 फरवरी के बीच में अगर आपका नोटिफिकेशन आ जाता है और 10 फरवरी से आवेदन शुरू हो जाते हैं तो पूरे महीने फरवरी में आप आवेदन करेंगे। और ये रूल है, या यूँ कहें कि ऐसा होता है कि जब आवेदन ख़त्म होते हैं उसके 3 से 4 दिन, मतलब कि 3 से 4 दिन के लिए आपको मिलता है, अब विंडो मिलता है जिसमें आप फॉर्म को करेक्ट कर सकते हैं। तो आप सुधार करेंगे तो ये आपका चला जाएगा 5 मार्च तक। उसके बाद 15 दिन के बाद आपकी पहली मेरिट आएगी यानी कि 20 मार्च तक। तो आपकी मेरिट आने से पहले मतलब अप्लाई ही रहेगा। तो ये बढ़िया चीज़ है कि आपको इलेक्शन की वजह से मेरिट में कोई रुकावट देखने को नहीं मिलेगा। जो आपकी आचार संहिता उसके बीच में आप लोग आवेदन ही करने वाले हैं। तो चुनाव की वजह से भर्ती में कोई प्रभाव नहीं है, भर्ती रद्द नहीं होगी, भर्ती कैंसिल नहीं होगी, भर्ती डिले भी नहीं होगी। हाँ, बस आचार संहिता से पहले आपके जो नोटिफिकेशन है वो जारी कर दिए जाएँ। बदलाव चल रहा है और ऑफिशियल वेबसाइट भी बंद हो चुकी है, बहुत जल्द आपको खुशखबरी देखने को मिलेगी। अभी हम बात करते हैं कुछ और सवालों के जवाब के बारे में। यहाँ पे ट्विटर के अंदर क्या जवाब है और बच्चों ने क्या कमेंट किए हुए हैं। अभी यहाँ पे आप लोग थंबनेल भी देख सकते हैं कि यहाँ पे आपका कल के वीडियो के जो कमेंट्स हैं उनको हम पिक कर रहे हैं। ऑनलाइन अप्लाई कब होगा बहुत जल्द आपको देखने को मिलेगा जैसे ही मेरिट आती है। जीडीएस में कोई रिटन एग्जाम होता है या मेरिट पर सिलेक्शन होता है? अगर मेरिट पर होता है तो टेंथ के मेरिट पर या ट्वेल्थ के मेरिट पर होता है, प्लीज़ बताएं। बाकी इन्होंने अपना परसेंट बताया। तो देखिए, जीडीएस के अंदर कोई एग्जाम नहीं होता, यानी कि जीडीएस वैकेंसी के लिए कोई एग्जाम नहीं होता और ये टेंथ के मेरिट के बेसिस पे होती है। इसके बाद आपके कितने भी परसेंट है 77, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। हायर सेकेंडरी की मार्कशीट से क्या सिलेक्शन नहीं स्टार्ट होगा? देखिए, हायर सेकेंडरी होता है, इंटरमीडिएट होता है, तो इंटरमीडिएट यानी ट्वेल्थ की मार्कशीट यहाँ पे अप्लाई नहीं होती, टेंथ की मार्कशीट ही यहाँ पे अप्लाई होती है। अभी हम यहाँ पे बात करते हैं कि जीडीएस के लिए ये जॉब परमानेंट है कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे। जॉब तो परमानेंट ही होती है, लेकिन अभी तक पूर्ण रूप से सरकारी नौकरी की पहुंच इसके पास नहीं है।
पूर्ण रूप से सरकारी नौकरी की मान्यता नहीं है। मतलब कि बेनिफिट्स जो होते हैं, आठ घंटे की ड्यूटी हो गई, अच्छी खासी सैलरी हो गई, अलाउंस हो गए, तो वो सारी फैसिलिटी अभी जीडीएस के पास नहीं है। मेरा मैट्रिक में 85.3 है, क्या होगा? बिल्कुल हो सकता है अप्लाई करें। 50% वाले का कुछ सीन, देखिए 50% वालों के लिए कोई सीन नहीं है। बस यहाँ पे यही कह सकता हूँ कि एक अच्छी लोकेशन देख के जहाँ की लोकल लैंग्वेज के बारे में आपको जानकारी हो, जहाँ से कट ऑफ कम जाता हूँ वहाँ से अप्लाई करें। उसके बाद सर मेरा 89 है, मैं बिहार से हूँ, क्या मेरा सिलेक्शन हो सकता है? बिल्कुल पूरे पूरे चांस है, पाँचवीं छठवीं मई तक आपका नाम आ ही जाना चाहिए। सर मेरी उम्र एक मंथ कम है, 18 साल से, तो फॉर्म भर सकता हूँ। अभी आ जाने दीजिए नोटिफिकेशन को, उसमें देखते हैं कि डेट ऑफ बर्थ किस डेट से कैलकुलेट किया जा रहा, फिर अंदाज़ा लगाएंगे कि आप एक महीने कम है या पूरे हो गए हैं या कुछ ज़्यादा कम है। इसके बाद देखिए 87.4 है जो सर जी आ, सही है, बिल्कुल अप्लाई करें। सर मेरा 100% है, general category, Haryana without EWS certificate, मेरा हो जाएगा। देखिए हरियाणा से जो है तो बहुत ज़्यादा कट ऑफ जाता है, बहुत ज़्यादा, यानी कि जितनी मेरिट आती है वहाँ पे 100 पे 100 आता है। अगर आपकी एज अच्छी खासी है, मतलब ज़्यादा है बच्चों से, तो आपका नाम आ जाएगा। आपने प्रीवियस वीडियो में आ, मैं भी नहीं बताया। देखिए प्रीवियस वीडियो के अंदर हम बहुत सारे कमेंट हो जाते हैं, लगभग हज़ारों बच्चों कमेंट करते हैं वहाँ पे। अगर दस हज़ार वीडियो चल रही है तो हज़ार बच्चे कमेंट कर देते हैं अपने अपने मन की बात, तो हम ज़्यादा लोगों को पिकअप नहीं कर पाते। Sir I I am from Assam, eighty one percent E W S, have any chance? बिल्कुल चांस बनेगा असम से अगर हैं और ई डब्ल्यू एस है तो, लेकिन पाँच लिस्ट के बाद, उससे पहले आप ना सोचिएगा, पर अप्लाई ज़रूर करिएगा। सर मेरा 86.17 है, पीडब्ल्यूडी बिल्कुल हो जाएगा। पीडब्ल्यूडी कैटेगरी में काफ़ी कम जो है तो कंपटीशन है। अब मैं असम से हूँ, टेंथ में 70, ट्वेल्थ में 66, तो टेंथ में जो है तो आपके 70 है, ट्वेल्थ से कोई मतलब नहीं निकलता यहाँ पर। ओबीसी से है, अप्लाई करिएगा, हो सकता है। 100% in tenth class SC caste Delhi duty चाहिए, हो जाएगा क्या? बिल्कुल हो जाएगा। 100% वालों का नहीं होगा तो किसका होगा? अप्लाई करिएगा, फिर देखिएगा। सर अप्लाई कब होगा? फ्रॉम फॉर्म, तो बहुत जल्द आपको अपडेट देखने को मिलेगा। ऑफिशियल वेबसाइट भी बंद हो चुकी है, हो सकता है आप सभी के लिए कोई पॉजिटिव अपडेट वहां पे रेडी हो रही हो। सर मेरे 90% है, मेरा क्या यहाँ पर सिलेक्शन होगा? मैं त्रिपुरा से हूँ, बिल्कुल 90% है तो तीसरी चौथी लिस्ट में तक आपका नंबर आ सकता है। 94.8 जनरल ईडब्ल्यूएस बिल्कुल हो जाएगा। टेंथ में 95% है, हो सकता है बिल्कुल, एसटी कैटेगरी है तो कब तक वैकेंसी आएगी? बिल्कुल प्लानिंग ही चल रही है पूरी की पूरी। टेंथ में 97 है, ओबीसी कैटेगरी छत्तीसगढ़ से, बस्तर से, बिल्कुल अप्लाई करिएगा, चांस बन रहे हैं। जितने भी 85 या 85 प्लस वाले हैं उनको अप्लाई करना कंपलसरी है, क्योंकि किसी भी मेरिट में कहीं से भी आपका नाम आ सकता है। सर 100% है, राजस्थान में सिलेक्शन हो सकता है क्या? बिल्कुल 100% वालों का नहीं होगा तो किसका होगा? सर मेरे टेंथ में 87.33 है, ओबीसी कैटेगरी, राजस्थान श्री गंगानगर से, बिल्कुल अप्लाई करिएगा। सर मैं त्रिपुरा से हूँ, 63%, देखिए 63% काफ़ी कम होता है, लेकिन अप्लाई ज़रूर करिएगा। एक वीडियो रेडी की जा रही है जहाँ पे अलग अलग जगह के अलग अलग कट ऑफ के बारे में बात करी गई है, तो उसको देखिएगा, उससे अंदाज़ा लगेगा कि अगर 63 है, 70 है, 75 है, 80 है, यानी 85 से नीचे अगर आप लोग आ रहे हैं तो कहाँ से अप्लाई कर सकते हैं लोकल लैंग्वेज के बेसिस पे। इसके बाद जो अगला यहाँ पे कमेंट है 98 हिंदी इंग्लिश ओबीसी राजस्थान, बिल्कुल अप्लाई करिएगा। Then अगला कमेंट है, सर आप तो जीडीएस को पूरा महाभारत जैसा लंबा करके आ जा रहे हो, and thank you sir for giving good information. देखिए लंबा नहीं कर रहे हैं, बस आपके सवालों के जवाब दे रहे हैं। कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स होती हैं। आप जैसे स्टूडेंट ही है जो बैठे रहते हैं कि क्या अपडेट है, आज की क्या अपडेट है, कल की क्या अपडेट है, तो एक वीडियो कम से कम डालना कंपलसरी हो जाता है ताकि आपको ये पता चलता रहे कि हाल ही में क्या चल रहा है। जैसे अभी जी डी एस की वेबसाइट क्लोज्ड है, तो क्यों क्लोज्ड है इसके बारे में हमने बता दिया, कब तक ये सही हो जाएगा इसके बारे में हमको भी अंदाज़ा नहीं है। बाकी अगर कोई नई एड ऑन इन्फॉर्मेशन होती है तो आपको उसकी जानकारी भी मिलेगी। बाकी आप बने रहिए, आपको यहाँ पे जेन्युइन इन्फॉर्मेशन ही प्रोवाइड कराई जाती है। झारखंड से हूँ, टेंथ में 88.886 है, एसटी से हूँ, हो जाएगा क्या? बिल्कुल सिलेक्शन हो सकता है। कब वैकेंसी आएगा उसका बताओ सर, बहुत जल्द आपको देखने को मिलेगा, काम चल ही रहा है। इसके बाद यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा sir diploma engineering marksheet twelfth वाले में अप्लाई कर सकता हूँ क्या? देखिए यहाँ पे टेंथ पास मांगा गया, अगर आपने डिप्लोमा किया है तो आपने टेंथ पास करी है तो आप यहाँ पे अप्लाई करिएगा। बाकी ट्वेल्थ के बेसिस पे आपको अप्लाई करने की कोई आवश्यकता नहीं है। मेरा 87% है, ओबीसी कैटेगरी त्रिपुरा से हूँ, मेरा कौन से लिस्ट में नाम आएगा? आ, आपका चौथे या पाँचवीं लिस्ट तक नाम आने की संभावना बनेगी, बट अप्लाई करिएगा। यूके टेंथ में 84 है, ट्वेल्थ से कोई मतलब नहीं, एसटी कैटेगरी अप्लाई करिएगा। सर मेरे नंबर नब्बे हैं, बिल्कुल अप्लाई करिएगा। 99.4 है, क्या मेरा हो पाएगा एमपी में? बिल्कुल हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद 95.66 छत्तीसगढ़ से हूँ और पिछली बार जो है तो संतानवे गया था, तो इस बार आपके चांस हैं। सर भर्ती कब आएगी जीडीएस की? बहुत जल्द प्रोसेसिंग में है। 99.9 है, कहाँ से भरना चाहिए इसके बारे में बिल्कुल बताएंगे। आप तो अपनी ही जगह से भरें, वही सही रहेगा, क्योंकि 99.9 है तो एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, चार पाँच लिस्ट में आपका नाम आना तय है। कंप्यूटर सर्टिफिकेट नहीं है, क्या करें, बनवाना होगा। इसके ऊपर एक कंपलसरी वीडियो बना चुका हूँ और फिर से अगर इन्फॉर्मेशन चाहिए कमेंट करिएगा। मेरे नब्बे हैं, बिल्कुल अप्लाई करिएगा। उसके बाद वही सेम कमेंट सबने अपने परसेंट बताए, जैसे चौरासी है अप्लाई करिए, 92 है बिल्कुल अप्लाई करिए। मई में आएगी, हाँ मई में में आएगी बिल्कुल। एक सेकंड वैकेंसी आपकी जून और जुलाई में आती है, ये वैकेंसी अभी आपको देखने को मिलेगी। 88 है, एसटी से, सीसीए है, क्या करूं, बिल्कुल अप्लाई करिएगा। 97 है, अप्लाई करिएगा। 97 ओबीसी फीमेल से कोई मतलब नहीं, 97 अप्लाई करिएगा। 89.69 है, ओबीसी से अप्लाई करिएगा। अप्लाई कब चालू होगा? बहुत जल्द। दिव्यांग बच्चों के लिए अभी पोस्ट निकलेगी क्या टेंथ में? देखिए इनकी कैटेगरी अलग होती है, जो पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट होते हैं फिजिकल विथ डिसेबिलिटी वाले, तो वो यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद सर 72 है, ओबीसी से क्या सिलेक्शन होगा, अप्लाई करिएगा, बाकी सिलेक्शन के चांसेस कम हैं। सर मेरा 95.85 है, बिल्कुल हो जाएगा। आ, कब आएगा? बहुत जल्द फॉर्म फिलअप आएगा। इस बार मार्कशीट अपलोड करना होगा। मार्कशीट का तो नहीं कर सकते, लेकिन आप अपनी आईडी अपलोड कर पाएंगे, आधार कार्ड फोटो आ, फोटो वाली या फिर कुछ भी पैन कार्ड, ड्राइविंग लाइसेंस। इसके बाद यहाँ पे ओबीसी 2014 में आ, इशू है hand written OBC document verification में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। एक और कमेंट करिएगा अच्छे से डिटेल में। मेरे को भी इंडिया पोस्ट ऑफिस की तरफ से रिप्लाई मिला है, kindly check the portal for all update, notification will be available on the portal. बिल्कुल इन्होंने सही कहा है कि आप वेबसाइट पर विजिट करते रहें, बहुत जल्द जो है तो ऑफिशियल वेबसाइट के अंदर नोटिफिकेशन अवेलेबल होगा। और ऑफिशियल वेबसाइट भी बंद हो चुकी है, मतलब उस पर काम चल रहा है, बैकएंड के अंदर डेवलपर लोग लगे हुए हैं, कुछ ना कुछ अपलोड कर रहे होंगे। तो ये अच्छी बात है आप सभी के लिए और इनका रिप्लाई भी बिल्कुल सही है। तो मैंने कुछ सवालों के जवाब दे दिए हैं, इसके बाद भी अगर आपके मन में कोई डाउट है कमेंट करिएगा। उम्मीद करता हूँ वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगी होगी। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।